ये है गधेमार और ये है अंगूर दाना। चितला, चारू, गुलाब खास, टॉफ़ी, सोया, पीच, एप्पल, ये सारे आम हैं। मुझे तो लगा था कि वही चार पांच तरह के आम होंगे जो मंडी में दिखते रहते हैं, लेकिन गूगल पे सर्च किया तो पता चला पूरी दुनिया में करीब हज़ार वैरायटी के आम एग्जिस्ट करते हैं। और 500 तो आज मैंने यहीं पे देख लिया। अब कैमरे में कितने कैद कर पाए आप गिन के बताना। तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल की एक और नई वीडियो में। आज का वीडियो कुछ खास है क्योंकि मैं आपको ले जाने वाला हूं दिल्ली के Mango Mela में, जहां पे मैंने एक नहीं, दो नहीं, दस नहीं, पचास नहीं, करीब 500 वैरायटीज़ आम की ही देख ली सिर्फ। और आप इनके नाम पढ़ के देख सकते हो कितनी अलग-अलग तरह की वैरायटीज़ हैं। ये ऑल ओवर India की आम की वैरायटीज़ है और साथ-साथ में कुछ लोग बाहर की भी वैरायटीज़ इंपोर्ट करके लेकर आए थे जस्ट हम सबको दिखाने के लिए। अब मोस्टली जो पार्टिसिपेंट्स थे ना, वो या तो यूपी के साइड के थे या फिर महाराष्ट्र साइड के थे। और इतने तरह तरह के शेप, साइजेस, रंग रूप देख के तो मैं खुद चौंक गया था कि यार इतने तरह के तो मैंने आम आज तक नहीं देखे। हमारे इधर तो ले दे के वही चार पांच varieties आम की आ जाती है, जैसे सफ़ेदा, सिंदूरी, चौसा, Dussehri, लंगड़ा। और यहाँ पे आम की लिस्ट नहीं ख़त्म हो रही थी, जैसे मनपसंद, मस्ताना, बताशा, लंबा, सफ़ेदा, काली जौहरी, शरबती, भील, डॉली, पता नहीं क्या क्या नाम रख रखे थे यार इन्होंने। इनसे थोड़ा सा बात करने में पता चला था कि ये ना अलग-अलग तरह के पेड़ होते हैं और अलग-अलग पेड़ों में अलग-अलग आम उगा करते हैं। तो कभी-कभी क्या होता है कि दो आम को मिला के या तीन आम को मिला के ये एक हाइब्रिड बना देते हैं और उसको ये मनचाहा नाम दे देते हैं, जैसे या तो अपने फैमिली मेम्बर का नाम हो गया या फिर अपने पेट का नाम हो गया या फिर सो एंड सो। यार इनको जो भी मन करता है, जो भी इनके दिमाग में आता है और वो नाम अवेलेबल होता है, वो ये उस आम को दे देते हैं। और मैं तो यार देखते रह गया था, मतलब जो आम देखो वो पिछले वाले से अलग ही दिख रहा था। और कुछ आम तो ऐसे थे कि उनके सामने से गुजरते ही जो खुशबू फट फट के बाहर आती थी, ओहो हो यार मज़ा ही आ जाता था। आप इमेजिन करके देखो 500 varieties पड़ी है एक ही रूम में आम की, आप अंदर घुसे और खुशबू लबालब आ रही है। ओए होए क्या एक्सपीरियंस था यार, मज़ा ही आ गया। मैं मानता हूँ कि अब आप इस Mango Mela को विज़िट नहीं कर सकते, सिंस दिल्ली गवर्नमेंट ने सिर्फ ये 3 दिन का Mango Mela रखा था। अब वो चाहते तो इसको थोड़ा सा और एक्सटेंड कर सकते थे, क्योंकि मोस्टली लोगों का तो प्लानिंग में ही 3-4 दिन निकल जाता है, लेकिन वर्चुअल टूर तो आप कर सकते हो ना। तो चलो अब एक वर्चुअल टूर पे चलते हैं जहाँ पे हम खाली आम के नाम लेंगे और कुछ नहीं करेंगे। हाँ एक चीज़ आप कर सकते हो, बड़ा मज़ा आएगा। वीडियो के एंड तक ज़्यादा नहीं, सिर्फ 5 नाम आप याद रखना और कमेंट करके बताना जो आपको फनी लगे, जैसे अजूबा, खुशनुमा, चितला, मीठा गोला, केला, हीरा सोनिया, ढाई सेरा, दूधिया, नीलम, खट्टा मीठा, करेरा, मियाँ भाई, देसी, माल्डा, दिल खुश, छोटी गोली। <laughs> पता नहीं क्या खा के नाम डिसाइड कर रहे हैं। बाकी टैग है छोटे मियाँ in the comments, you know whom to tag. और पान पत्ता और गुलाब जामुन तो किसी ने खा के ये नाम रखे होंगे। अरे द ग्रेट इंडियन खली सर, हाई सेरा को पिचका के जुनिया बना दो। शरीफा तो शरीफा ही लग रहा था यार, बड़े नायाब आम है नहीं। अरे ये देखो मोती चूर, सीपिया आमीन रूह अफ़ज़ा तक ठीक है, लेकिन लल्लू मतलब क्यों यार, टपका कैसे आपके दिमाग में ऐसा ख्याल? मुझे तो लग रहा है आगे जाके अगर किसी ने बुक अगर कोई पब्लिश करनी है ना तो मेरी ये वाली वीडियो रेफरेंस के लिए ले लेना। बाकी इन सब आमों में से कुछ आम ऐसे थे जैसे ये गोल्डन mango, बाप रे दो तीन आम को मिला के ना ये हाइब्रिड बनाया था और क्या सुंदर लग रहा था यार। इसके अलावा आम तो खूब तरह के थे यहाँ पे, लेकिन कुछ की तो शेप देख के हंसी आ गई। काफी सारे आम एनआरआई भी थे। एंड फाइनली कोई आम तो आया जो मैंने खा रखा है। अरे अनुपमा का पति। बाकी कोई बंदा या बंदी mango में अगर पीएचडी कर रहा हो ना तो ये वाली वीडियो जरूर फेंक के मारना, उनको मजा ही आ जाएगा, उनको थैंक यू बोलेंगे अलग आपको। कुछ तो आम ऐसे मन कर रहा था कि देखते ही कि बस उठा के खा जाऊं, और दूसरी तरफ कुछ ऐसे थे कि अगर कोई उल्टा सुल्टा बोले तो उसको उठा के ही फेंक के मारूं। बड़े वायलेंट किस्म के आम थे कुछ तो। गधे मार, ये भी कोई नाम होता है यार। तुम मानोगे नहीं, पेटा को अगर इस आम का पता चल गया ना तो एनिमल क्रुएल्टी के केस में आपको अंदर कर सकते हैं। और कुछ तो ऐसे आम थे जो बिल्कुल नाम को जस्टिफाई कर रहे थे। अंगूर दाना, इस आम को लेके मेरी क्यूरियोसिटी इतनी थी कि इसकी गुट्टी कितनी बड़ी निकलेगी। बाकी जो लोग यहाँ तक आ गए हैं उनको दिल से सैल्यूट और एक mango सर्टिफिकेट मेरी तरफ से। आई होप आपको ये वीडियो एंटरटेनिंग या इन्फॉर्मेटिव लगी हो। बाकी मैं जा रहा हूँ आम खाने, इससे पहले मिलना बंद हो जाए। Okay bye.